अब यहां हो गया विद्धा नहीं अब बंद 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 यह पर आप आप अजन बंद यह क्या हो है अब अपनी कहाई ले रहे हैं नहीं रख अरी डूचा यह है उपको सम्झाना हमारे काम है क्यों लड़ना है क्या वाद यह वीडियो यूपी के बारा बंकी का है जहां यूपी पुलिस कैदियो को कोट में पेशी के लिए लाई थी इसी बीच कोट परिसर में जेल की गाड़ी के अंदर सीट पर बैठने को लेकर कैदियो में जम कर मार पीठ होने लगा आपको बता दे कि यह कैदी गाड़ी में भूसे की तरफ भरे जाते हैं जिसकी वज़़े से यह कैदी गाड़ी में अपनी जगा बनाने के लिए आपस में ही भिड़ गये वहीं इस मार पीठ में कुछ कैदी घायल भी हो गये यह मामला सोमवार यानि 29 मही की बताई जा रही है सीट को लेकर कैदियों में घमासान मज गया लेकिन वहीं कैदियों की सुरच्छा के लिए खड़े पुलिस वाले बाहर से ही ताक से रहेंगे जिला अगालक में जिला कारागार से जो कच्छ बंदी लाए जाने के लिए बैठने के लिए मठा दीशी को लेकर वर्चसों को लेकर वहां पे मार पेड़े जाए जबकि जो वाहन है वो ट्रक्से लाए जाता है उसमें चंता से अधिक भूसे की तरह बहुत के लोगों को आदमी अगर प्रिपल बाइक से आता तो उसका चालान कर दिया जाता है और यहां पर ट्रक्स से लाने के बाद में भी यह चंता से अधिक लाते हैं और भूसे की तरह बरके इसी पुलेकर आज मार पीट हुए पुलिस खड़ी देखती रह गई काफी देर के बाद में उन लो कैदियों में हो रही मार पीट को देखते हुए आसपास के वकील भीड लगाकर खड़े हो गई जिसकी वज़ा से पुलिस ने किसी तरह मामले को शान्त करवाया आपको बता दे कि कैदियों को जेल से कोट में पेशी के लिए लाए जाने के लिए जिस ट्रक का इस्तेमाल होता है उसमें कैदी भूसे की तरह भरे रहते हैं इसमें पूल्शों के साथ महिला कैदी भी होती है छमता से अधी कैदी आने की वज़़े से ट्रक में बैठने की जगह भी नहीं रहती, यही वज़ा रही कि अपनी सीट को लेकर कैदी आपस में ही भिड़ गए थे, हालांकि इस तरह की लडाई से कभी भी कोई बड़ी दुरगटना घट सकती है और कैदीयों की सुरच्छा पर बड़ा सवाल उत्ता है, ब्यूरो रिपोर्ट, क्राइम तर जगत है